Delhi jahangirpuri में हनुमान जयंती पर जो बवाल काटा गया हम सब जानते हैं, लेकिन अब जैसे उत्तर प्रदेश ने गरीबों के ऊपर बुलडोजर चला दिया था, अब वैसे ही अमित शाह की सह पर दिल्ली में गरीबों की बस्ती के ऊपर से बुलडोजर चला दिया गया है। जी हां, दंगों में शामिल होने का आरोप लगाते हुए दिल्ली एम सी डी ने jahangirpuri में वो इलाका ढा दिया है जहां से कथित तौर पर हनुमान जयंती को जुलूस के ऊपर पत्थर फेंके गए थे। वहीं बुलडोजर से बस्ती तबाह करने का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो चुका है और पूरे देश के राजनीतिक गलियारों में हाय तौबा मच गई है। दिल्ली के jahangirpuri में हनुमान जयंती के मौके पर हुई हिंसा के बाद अब प्रशासन ने सख्ती दिखाना शुरू कर दिया है और अब jahangirpuri में एम सी डी उत्तर प्रदेश की तरह ही बुलडोजर चला रहा है और लगातार गरीब लोगों के घर तबाह किए जा रहे हैं। वहीं इसके लिए पूरे इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। किसी तरह के विरोध प्रदर्शन को रोकने के लिए ड्रोन से भी इलाके पर नजर रखी जा रही है और सुरक्षा बलों को छतों पर भी तैनात कर दिया गया है और पैरा मिलिट्री के चार सौ जवानों को jahangirpuri में भेज दिया गया है, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आया है और वायरल हो चुका है, जो आपको जरूर देखना चाहिए। वहीं गरीबों के घरों को तबाह करने को लेकर नॉर्थ एम सी डी मेयर राजा इकबाल सिंह ने कहा कि ये हमारा रूटीन का काम है कि जहां अवैध निर्माण और सरकारी जमीन पर अतिक्रमण हो वो जगह हम खाली करवाते हैं। आज भी हम वही काम करने वाले हैं। हमारा यही संदेश है कि लोग सार्वजनिक जमीन को फ्री छोड़ दें। इसी बीच ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चीफ asduddin owaisi ने एम सी डी की कार्रवाई पर सवाल उठाए हैं। ओवैसी ने BJP को घेरते हुए कहा कि वह गरीबों के खिलाफ मुहिम चला रही है। कब्जा हटाने के नाम पर यू पी और एम पी में गरीबों के घर तोड़े जा रहे हैं। उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की चुप्पी पर सवाल उठाए हैं। ओवैसी ने ट्वीट में लिखा है कि क्या उनकी सरकार का लोक निर्माण विभाग भी इस अभियान का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि क्या jahangirpuri के लोगों ने इस कायरता के लिए उन्हें वोट दिया था? केजरीवाल का ये बहाना नहीं चलेगा कि पुलिस हमारे कंट्रोल में नहीं है। दिल्ली विशेष पुलिस आयुक्त दीपेंद्र पाठक ने कहा कि पुलिस का फोकस यहां पर एजेंसी को प्रोटेक्ट करना रहेगा और यहां पर कानून व्यवस्था बनी रहे उसका पालन करवाना रहेगा। jahangirpuri में जो हिंसा हुई है उसके मद्देनजर आज यहाँ पर्याप्त संख्या में फोर्स तैनात है। आपको बता दें कि ये काम अचानक से नहीं हुआ है। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि बुलडोजर से jahangirpuri में मुसलमानों के घरों को ही जानबूझकर निशाना बनाया गया ताकि हनुमान जयंती को हुए उपद्रव का बदला मासूम लोगों से लिया जाए। लेकिन कोर्ट भाजपा की ये मंशा अच्छे से जानता है, जिसके चलते सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर को बीच में ही रुकवा दिया है। जी हां, आपने सही सुना, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दे दिया है कि jahangirpuri में यथास्थिति बनाए रखी जाए, जो सीधे अब भाजपा सरकार के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का तमाचा है। इस खबर में सिर्फ इतना ही। वहीं ऐसी और भी खबरें पाने के लिए देखते रहें M I am news express.